भाई ये कौन सा ग्लिच चल रहा है? एक गाड़ी के ऊपर तीन तीन काउस। अगर ऐसे ही है तो बेटर है मैं जाके जनरल स्टोर से ऐसे ही काउस परचेस करके लाऊं गाड़ी के ऊपर चढ़ा चढ़ा के, फिर तो मैं welcome back है ranch simulator की एक और नई वीडियो में। और अगर पिछला एपिसोड देखा होगा तो पता होगा कि हम एक जो है नई काउ परचेज करके ले आए थे और दो पिक्स परचेज करके ले आए थे। बट दो पिक्स तो हम परचेज करके ले आए थे, बट हमें ये डिसाइड नहीं हो पा रहा था कि हम उन पिक्स को रखें कहाँ पे, क्योंकि अभी हमारे पास कोई पिक बान नहीं है इस नए ranch पे। तो भाई काफ़ी सारी कमेंट आई और उन कमेंट्स में लिखा हुआ था कि हम अपने दोनों पिक्स को cow barn के अंदर रख सकते हैं temporarily. तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं अब इन दोनों पिक्स को cow barn के अंदर ही रख दूँ। तो अभी इस काउ को दोनों पिक्स को cow barn पे लेके चलते हैं और वहाँ पे इनको अनलोड करके वहाँ पे रखते हैं। अभी इस पिक को पीछे से पता नहीं भागने की क्या लगी हुई है, ये इस पिक ने परेशान करके रख दिया इस बड़े वाले ट्रेलर से। तो एक बात तो कंफर्म है कि अब जब भी हमें पिक्स खरीदने जाना है तो हमें बड़ा ट्रेलर लेके नहीं जाना, अपने बड़े वाला truck लेके जाएंगे या फिर ये अपनी pickup ट्रक्स हैं ये लेके जाएंगे या फिर suv लेके जाएंगे, बट ये नहीं लेके जाएंगे हम बड़े वाला ट्रेलर, इसमें पिक्स लाना पॉसिबल ही नहीं है। और अभी ये जो छोटे वाला pickup truck है मेरे को लग नहीं रहा है कि वहाँ ऊपर तक चढ़ पाएगा नहीं चढ़ पाएगा। तो पहले मैं ट्रेलर को यहाँ से हटा देता हूँ और इस एक दूसरे पिक को मैं एक काम करता हूँ, मैं ना इस जो अपने ये वाले suv है इसमें पीछे रख देते हैं। पहले मैं जो अपना छोटे वाले pickup truck में काउ और पिग है उसको ऊपर अनलोड करके आता हूँ और फिर आके इस दूसरे वाले suv को ले चलेंगे ऊपर, इसमें जो पिग है उसको वहाँ पे अनलोड कर देंगे। तो अभी ये गाड़ी को देखते हैं। पहली बात तो ये कि ये हमें देखना है कि हमारा छोटे वाला pickup truck इस पर रैंप पे चढ़ भी पाएगा या नहीं चढ़ पाएगा। तो अभी ये फर्स्ट टाइम है जब हम अपने इस छोटे वाले pickup truck को इस bridge के ऊपर लेके जा रहे हैं और वो भी फुली लोडेड, मतलब एक काउ भी है और एक पिग भी है। और इसको अब रिवर्स में चलाने वाले हैं क्योंकि इसकी फ्रंट से तो काफ़ी कम ग्राउंड क्लियरेंस है, इसका बम्पर टच हो जाता है जो हमने पहले भी देखा था, तो इसको रिवर्स में लेके चलते हैं। और रिवर्स में इसलिए चढ़ गया ये। अब उस साइड जाके देखते हैं कि यहाँ पे उतर पाता है या नहीं उतर पाता। और ये यहाँ पे फंस गया, यहाँ पे उतर नहीं पा रहा, ये ये भी नीचे से टच हो गया। तो इसका भी वही इशू है कि ये भी टच हो गया, इसकी भी ग्राउंड क्लियरेंस इसके रैम के हिसाब से ठीक नहीं है। तो यहाँ पे एक ये वुडन स्लैब का सेट तो रखा हुआ है जो हमने पिछली बार यूज़ किया था अपनी suv को बाहर निकालने के लिए, इसी को यहाँ पे लगाते हैं इसके टायर के नीचे और थोड़ी ग्रिप बना के इसको pickup truck को निकालते हैं यहाँ से। बाकी ये ठीक लग रहा है, अब टायर टच हो रहा है वुडन स्लैब पे, तो अब एक बार निकालते हैं इस suv को यहाँ से। तो ये suv की ग्रिप नहीं बन पा रही, ये नहीं निकल रही यहाँ से ना, ये ग्रिप हल्की हल्की बनी तो है बट नहीं, ये इतनी ग्रिप नहीं है कि ये यहाँ से निकल सके। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं इसको काउ को यहीं अनलोड करता हूँ। तो ये काउ उधर कहाँ भागती है और ये काउ कभी इस साइड क्यों नहीं भागती, बांध की साइड की, बांध की साइड भागे।
तो इस काव को तो यहाँ उतार देते हैं और अभी मैं पिक को उतारता हूँ उसके बाद ना, उसके बाद देखेंगे इस गाड़ी को कैसे निकालना है यहाँ से। तो ये पिक उस साइड क्यों उतर गया? ये गिरा तो नहीं है? नहीं नहीं, गिरा नहीं है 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 है। और ये कहाँ हवा में झूल रहा है? इसको वापस ही गाड़ी में लोड कर देते हैं। और अभी मैं क्या करता हूँ, मैं एक काम करता हूँ, मैं इतना अपनी दूसरी वाली suv लेके आता हूँ, उससे पहले उसकी हेल्प से इस गाड़ी को निकालने की कोशिश करते हैं। और भी काफ़ी सारी कमेंट आ रही थी कि हम एक गाड़ी को ऊपर इस bridge से कुदा दें। तो मैं सोच रहा हूँ अभी इस वाली suv के जब लेके हम चल रहे हैं तो मैं सीधा जाके टक्कर मार के उस वाली जो छोटे वाला pickup truck है उसको नीचे गिरा देता हूँ, क्योंकि उसको मैं क्या वहाँ से निकालूंगा। तो सबसे ईजी और फास्टेस्ट तरीका होगा कि मैं इसको टक्कर मार के नीचे गिरा दूँ। तो पहले एक बार इस वाली suv को रिवर्स में लेके चलते हैं और एक बार टक्कर मारते हैं उस वाले pickup truck में। वैसे तो शायद एक टक्कर में ये गिर जाना चाहिए, तो देखते हैं कि वे नीचे गिरता है या पीछे जाके गिरता है। तो अब यहाँ से ठीक है, यहाँ से एक टक्कर मारते हैं इसमें। तो ये तो शायद रैंप पे पीछे को लग गया गेट के पास। एक और टक्कर मार के देखते हैं कि अभी भी नहीं गिरा। तो गिरा के तो मैं इसको रहूँगा। अब ये जैसे भी है, एक बार आगे से लाके थोड़ी तेज टक्कर मारता हूँ। नहीं, अभी भी नहीं गिरा। अगर ये थोड़ा टेढ़ा भी हो जाए तो उसको मैं वैसे ही गिरा दूंगा, बट अभी मेरे को लग रहा है कि और टक्कर की ज़रूरत तो नहीं है। एक बार इस पर देखते हैं बैठ के कि इसको गिरा सकते हैं ऐसे या नहीं गिरा सकते। तो पिक को अनलोड, और पिक इसमें था, पिक का मेरे को ध्यान नहीं था, पिक को तो अनलोड कर लेता हूँ। और ये गेट अंदर की तरफ खुला फिर, और इस गेट ने इसको पक्का खिसका दिया, अब तो ये गिर ही जाएगी। तो कोई बात नहीं, पिक के साथ ही गिराते हैं इसको, एक बार देखते हैं। और ये गिरी। भाई ये गाड़ी ऐसे क्यों गिरी है, ऐसे बॉल की तरह हो, जंप लिया है गाड़ी ने। और मेरे को नहीं लगता इसका कुछ भी बिगड़ा है, कुछ नहीं बिगड़ा इसका। और इस गाड़ी का कुछ नहीं बिगड़ा। और वो तो इस गेम का है ऐसा कि इस गाड़ी में गिरने पे ऐसा कोई डैमेज नहीं होता। बट जब मैं पहले जीटीए खेला करता था तो उस पर जब मैं गाड़ी ऐसे कभी कोई कुदाई तो वो गाड़ी भाई पूरी डैमेज हो जाती थी, उसके पूरे साइड से दिखता था कि डैमेज कहाँ कहाँ पे हुआ है। बट ये गेम थोड़ा अलग है। तो अभी इस छोटे वाली गाड़ी को ले चलते हैं और इसमें दोनों पिक्स को लोड करके ऊपर जाके अपने cow barn के अंदर अनलोड कर देते हैं। तो ये वाली गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट है रैंप पे चढ़ने के लिए, क्योंकि इसको, तो इसको मैंने पहले भी कई बार टेस्ट किया है, तो ये बड़े ईजिली कहीं से भी चढ़ जाती है और कहीं से भी उतर जाती है।
और अभी यहाँ पे ये वाली जो फीमेल पिग थी, ये मर गई। अभी तो इसको हम लेके आए थे, इसको इतनी जल्दी कैसे मर गई? मे बी शायद इनके खाने की रिक्वायरमेंट फीमेल PIGS की इतनी ज़्यादा है कि ये शायद एक रात भी बिना खाने के नहीं रह पाई। और अभी अगर वो मर गई तो मेरे को लग रहा है ये वाला पिग भी जल्दी से मरने वाला ही होगा, क्योंकि इसको भी उतना ही टाइम हो चुका है बिना खाना खाए। तो इसको अब थोड़ा जल्दी करते हैं, जल्दी से ले चलते हैं ऊपर, कहीं ये पिग ना मर जाए तो फालतू में नुकसान हो जाएगा। तो ये पिग वापस भाग रहा है, इसको इसको जल्दी नहीं पड़ी, ये यहाँ पे कहाँ खाना मिल रहा है, इसको खाना ऊपर मिलेगा जाके। तो इसको अब थोड़ा जल्दी से लोड करता हूँ, जल्दी जल्दी करते हैं अब, नहीं तो ये पिग भी पक्का मरने वाला ही है। और अभी यहाँ पे हम पहुँच गए हैं, तो मैं यहाँ पे भी इसको अपने छोटे वाले हाथी को भी रिवर्स में लेके चलता हूँ और रिवर्स में चढ़ाते हैं ऊपर। बट पहले मुझे वहाँ से वो रैम से suv हटानी पड़ेगी, हमारी suv खड़ी है रैम के ऊपर, तो वो हटेगी तो, तो अब रास्ता क्लियर होगा वहाँ पे जाने के लिए। और ये ये काव बाहर निकल आई है, गेट खुलते ये काव बाहर निकल के आ गई है। और ये मैंने देखा है कि मैंने नोटिस किया है सारी काउज इस साइड ऊपर आके उस साइड जिस साइड एक काव देखती थी वहाँ पे देखती रहती है। अब वहाँ पे पता नहीं ऐसा क्या है, पर मैंने नोटिस किया है कि सारी काउस हमेशा उधर को ही देखती रहती हैं। और ये जो हाफ वॉल है ये मैंने इसीलिए लगाई थी कि यहाँ पे ये काउस बार बार रैम के नीचे आके उस साइड कुछ देख रही थी। और अभी suv, इस suv को थोड़ा तेज चला के जंप कराते हैं एक बार। हाँ तो ये जंप करा, बाकी एक बार इसको फुल स्पीड में लेके आएंगे बाद में और यहाँ पे लंबा जंप कराएंगे एक बार। और ये वाले जो मैंने वुडन लॉक्स हैं ये suv को चढ़ाने के लिए लगाए थे ताकि suv नीचे से टच ना हो और इन वुडन लॉक्स की हेल्प से चढ़ जाए। तो इनको तो हटा देते हैं क्योंकि अब इस वाले bridge पे मैं ज़्यादातर अपने इस छोटे वाली गाड़ी को ही ले जाने वाला हूँ, कुछ भी cheese ले जाने के लिए या वहाँ से लाने के लिए। तो ये तो ऐसे ही चढ़ जाते हैं नॉर्मली बिना किसी वुड लॉक्स के। तो जैसे ही ईजिली अभी चढ़ गई और इसको अब जल्दी तेज तेज मैं रिवर्स में लेके चलता हूँ। तो ये गाड़ी परफेक्ट है ऐसे रैंप या bridge के लिए, तो इजीली इन पे से चली जाती है और इजीली उतर भी जाती है और चढ़ भी जाती है। तो अब इधर से इसको देखो आराम से मैंने यहाँ पे उतार दिया, कोई इशू भी नहीं हुआ। अब इस गेट को, और ये गेट अभी उल्टा खुल रहा है तो इसकी भी कमेंट आई थी कि गेट मैंने शायद उल्टे लगा दिए हैं, तो इसको भी हम तोड़ के सीधा करके लगा देंगे बाद में। अभी इस गाड़ी को पहले थोड़ा सा आगे लेता हूँ और फिर इसको उतारता हूँ। देखो ये काऊ पीछे हट नहीं रही, और इस काऊ को हुआ क्या, ये काऊ गाड़ी में फंसी है या गाड़ी काऊ में फंसी है? ओ भाई ये दिख क्या रहा है काऊ का, ये ये कौन सी ग्लिच है भाई? और इस गेम में अभी काफ़ी सारी ग्लिच है, मतलब ये गेम अभी अर्ली एक्सेस वर्जन में है, तो काफ़ी सारी ग्लिच मैंने देखा है कि हम काफ़ी सारी ग्लिच देखने को मिलती है। तो ये भी शायद एक ग्लिच ही है कि काऊ जो है गाड़ी के अंदर फंस गई है।
तो इसको एक बार ना निकालने की कोशिश करता हूँ। पहले गाड़ी में थोड़ा आगे पीछे करता हूँ, हो सकता है निकल जाए यहाँ से। और ये तो अभी भी शायद गाड़ी में ही फंसी हुई है। हाँ गाड़ी में ही फंस रखी है। तो अब इसको निकालने के लिए क्या करना होगा, देखते हैं एक बार। तो गाड़ी को मैं एक बार ना ऊपर थोड़ा सा फ्लिप करने की कोशिश करता हूँ। और ये गाड़ी, अरे काओ यहाँ से कहाँ, अब काओ ऊपर चढ़ के खड़ी हो गई। ओ भाई, ये कौन से स्टंट चल रहे हैं? ये ग्लिच है या स्टंट है? चल क्या रहा है ये? खाना वाना तो ठीक है ना यहाँ पे? हाँ भाई, खाना वाना तो है, खाना भी इन काउस ने खाया है तो इनकी मेरे को लगता है खाना इनको सही टाइम पे मिला है तो इनकी हालत भी ठीक होनी चाहिए कि ऐसे ऊपर नहीं चढ़ना। एक बार गाड़ी को मैं गोल गोल घुमाता हूँ यहाँ पे ना, तब तो अपने आप उतर जाएगी। और ये काउ क्या बैलेंस कर रही है ऊपर खड़े होके? मैं जितना गाड़ी घुमा रहा हूँ उतना ही अपने आप को इधर उधर करके बैलेंस कर रही है। अब इसको खींच के देखते हैं एक बार रस्सी से ना कि उतर जाए यहाँ से। ये तो अभी भी नहीं उतर रही, पर पहले पिक को तो उतार ही दे, क्योंकि पिक का तो मेरे को अभी ध्यान है कि ये पिक तो मरने की हालत में है, भूख के मारे, और इस पिक कैसे दौड़ के जा रहा है खाने की तरफ। और ये आते ही इसने सबसे पहले पानी पिया, मतलब ये प्यासा था। ओके, तो इसने पानी पी लिया, अभी थोड़ा नॉर्मल लग रहा है, तो ये तो मतलब बच गया, नहीं तो ये भी मरने ही वाला था। और अब इस काव को देखते हैं कि इसको कैसे उतार सकते हैं। तो यहाँ से तो मैं गाड़ी को थोड़ा धक्का मारता हूँ आगे की तरफ ना, तो अपने आप ही उतर जाएगी। थोड़ा और धक्का मारते हैं, नहीं इस पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा, जितनी गाड़ी हिल रही है उतना ही अपने आप को बैलेंस कर रही है। अब पीछे की तरफ ले धक्का मार के चलते हैं गाड़ी को एक बार ना, तो पीछे चले, पीछे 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 और तेज करते हैं। ये ले, अब अब भी नहीं, अब इसने फिर इधर को हो गई है। भाई मैं फिर से करता हूँ, यही तरीका मेरे को लग रहा है। और अब आगे आगे आगे, और ये दो बाकी बाकी दो काउस और चढ़ गई, एक तो उतर नहीं रही और दो और चढ़ के खड़ी हो गई ऊपर। भाई ये कौन सा ग्लिच चल रहा है, एक गाड़ी के ऊपर तीन तीन काउस। अगर ऐसे ही है तो बेटर है मैं जाके जनरल स्टोर से ऐसे ही काउस परचेस करके लाऊं गाड़ी के ऊपर चढ़ा चढ़ा के, फिर तो शायद मैं तीन चार काउस अपनी छोटी वाली गाड़ी में ही लेके आ जाऊंगा। तो भाई दो तो उतर गई, शुक्र है अब एक को उतारना है, इसको थोड़ा रस्सी से उतारते हैं खींच के। हाँ ये भी उतर गई, चलो उतर गई। और भाई मैं चढ़ के देखता हूँ आगे कि आगे चढ़ के ऐसा ऊपर पहुंचता नहीं पहुंचता। हाँ तो ये मैं जब आगे गाड़ी के आ रहा हूँ तो भी अपने आप गाड़ी ऊपर उठा, गाड़ी के ऊपर पहुंच जा रहा हूँ। अब एक बार गाड़ी को इसको पीछे को टक्कर मारते हैं थोड़ी सी ना, ऐसे बड़ा मजा आ रहा है इस गाड़ी को धक्का मार के आगे ले जाने में, पीछे ले जाने में। अब ये देखना है कि जो हमारी बाकी वाली suv है उन पर भी हम ऐसा कर पाते हैं नहीं कर पाते। तो अभी इसको पहले ले चलते हैं bridge के उस साइड, क्योंकि इधर का काम तो हमारा अभी हो गया है। तो ये गाय से थोड़ा बच के, क्योंकि अगर टक्कर लगी तो फिर ऊपर चढ़ जाएगी और फिर उतरने वाली नहीं है। तो अभी ये वाला प्लैंक एक पड़ा हुआ है ना, इसकी भी इधर कोई जरूरत ऐसी है नहीं, इसको भी मैं उठा के गाड़ी में रख लेता हूँ।
और पहले गेट भी लगा दूं मैं, नहीं तो ये फिर मेरे को यहाँ bridge पे रैंप वॉक करती हुई मिलेंगी काउस यहाँ पे। ओके, तो अब इस, अब इस वाली गाड़ी को भी तेज दौड़ा के एकदम जंप करा के देखते हैं कि कितना लंबा जंप कर पाती है। तो देखते हैं कहाँ तक जाती है। और ये नहीं, इसने तो बहुत कम जंप लिया है, इससे ज़्यादा जंप तो इस suv ने ले लिया था, इससे काफ़ी दूर तक गई थी। और बाकी अभी इन गेटों को लगा देते हैं। और अभी आज के लिए कुछ ऐसा काम है नहीं, तो अभी चलते हैं अंदर। तो अभी नेक्स्ट वीडियो में हम अपना production start करने वाले हैं। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।